अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए झाल करेंटे नमस्कार, मुख्या समाचा इस प्रकार है 25 मई 2011 राजदानी दिली के हाई कोट के गेट नमबर 7 पर जो बंबलास्ट हुआ था उसके ठीक 105 दिन बाद आज सुबह 17 पजे फिर से दिली हाई कोट के गेट नमबर 5 पर खड़ी एक कार के अंदर बंबलास्ट हुआ इस बंबलास्ट में 11 लोग मारे गए और 51 लोग बुरी तरह से जस्मी हुए हैं दुबारा राजदानी दिली को आतंगवादियों ने अपना निशाना बनाया है अभी तक किसी भी आतंगवादी के ग्रोव ने इस हाथ्से को लेकर जिम्मेदारी नहीं है ओर पालोई ने अपने देशंगे यस जिस थाली में छहते है ना उसी करते है 한국 किसकी बाद कर रहे हो तुम मुसल्मानों मुसल्मानों के बारे में क्या बोल रहा है है क्या बोल ला है तू मुझे कह डू है ने क्यों लड़ रहे ओ एक तो बल बोला अच्छा है और भाईयो अपने के सरकार है किने वमें और खार अ तुम सब हिंदु हिंदु को जा जा हम भी देख लेंगे तुम या लोगों को अबू आप ऐसा कीजिए कि आप अम्मी के साथ यहाँ पे आके खड़े हो जाए अरे नहीं भाई मैं यहाँ ठीक हूँ अरे अबू ऐसा नहीं और भाबी आप यहाँ पे जाके बैठिये अबू रोमी को साथ में बैठने देते हैं और मैं फूफू के साथ बैठ जाती हूँ अरे फूफू आए तो सही देखी अम्मी एक तस्वीर के लिए घंटे भर से सज रही है फूफू अलाप आभी जाएए आरे यूँ जरह सुर्मा तो लगा लूँ अरे आपकी आखे तो बिना सुर्मे के भी माशाला खूबसूरा दिखती हैं जल्ली आएए आप आए हाए गजब खुदा का कैसी हाई तोबा बचा दी है तुमने जाने कौन-कौन फोटो देखने वाला है भाईजान मैं एसी खड़ी हो जो भीना तैयार की हो रही हो तुम्हारा क्या दूसरा निकाहोनी जा रहा है तोबास तक फार कैसी बाते करते हो भाईजान आप इनके मुकाबले कहीं फोटो खराब नहों जाए भाईजान मेरा सेट दिख रहा है हां इनी का सेट दिखा रख लो कंदे पी अरे फूफो अकड़ की कुं खड़ी है ए तस्विर कि चवा रही हो एसे खड़े होते तस्विर में मुस्कुरा ये सब लोग मुस्कुरा रहे है इतना काफी बहुत ज्यादा हो रहा है अच्छा ठीक है इतना मुग खोल रही है अब खीचो भी गर्दन अकड़ गई मेरी जब्रे अकड़ गई मेरे एक सिकेंड अब क्या हो गया इस केमरे में चलो खीचो जल्दी कि अब अब इस दिब्बे में कुछ डाला भी था तुमने करबला की खाक डलवाई थी हां एक सिकेंड फूफो बस हो गया यह बस आखरी बार हाँ पूफो बस आखरी बार है हटाओ नहीं खिचवाना तस्वीर को हो गया तो में तुम्हारा चेहरा किस तरफ था तरफ ता कि तरफ तरफ तस्वीर फना होने से बच गयी कि क्या बात है लक्ष्मी कुछ नहीं भाया मैं तुम्हें राखी बांते हूं यह मेरे भाईयों को पसंद नहीं क्यों कि तुम्हारा धर्म आड़े आता है मैं मौहसें से बहुत मौहबबत करती हूं यह भी उन्हें पसंद नहीं पर मैं मौहसें के बगर जी भी नहीं सकती प्लीज भाईया कुछ तो करो न कि ठीक है कि मैं कल ही तुम्हारे बाहियों से मिलके तुम्हारे और मौहसें के शादी अराम जादे तेरी इतनी हिम्मत कि तू मेरी बेहन लक्षमी की शादी एक मुसल्मान से कराएगा उन दोनों को तो हम ढूंड ही लाएंगे जहां भी तूने भगाया है और मिलते ही उन्हें मार डालेगे पर तुझे भी जिन्दा नहीं छोडेगे तोड़ो इस हराम जादे के हाथ पहर अरे मुश्ताक बेटा तेरा भाई तो घर के बाहर है सुबैसे अब तक घर नहीं आया मेरा बेटा अब में तुम भिक्र मत करो करीम भाई को मैं अब भी ले कराता हूं आप अपना खयाल रखना अरे यह बच्चा यहां क्या कर रहा है कौन है कौन है दर्वाजे पर अम्मी मैं करीम जल्दी दर्माजा खोलो अरे करीम बेटा तेरा भाई तुझे ढूणने गया है बाहर बहुत दंगा फसाद हो रहा है और मुझे डर भी लग रहा था या अल्ला मेरे बच्चों की हिफाज़त करो अरे यह तो पाणे जी का बेटा है यह आंके कर रहा है बेटा आजा आजा डर्मत बेटा डर्मत मैं तुझे तेरे घर लेकर जाता हूं बेटा अरे तो पांडे साब के बेटा है मुझा कर डूब डालेका इससे जालो को इसका बचाइए है का जाल जाल कि अज़ा जाल जाल तो पाटा आटा दो को मेरा भाई मर गया आज मैं तो बच्चे को बचा रहा था अरे बच्चे को तो मेरा भाई बचा रहा था तूने मेरे भाई की जान ले ली देखा तुम घलत समझ रहे हो अरे घलत समझते थे अब समझ में आता है कि पुलिस हमारी दुश्मन है पुलिस अपना काम कर रही थी कि हां करती है दंगों में मुसल्मानों को मार कर कि ये मेरे बेगुना भाई के लाज तेरे दुल्म की गवाह है कि जी करता है तेरे साथ साथ तेरे वालों को भी जला कर राग कर दूँ कि अझाल या किन दूप C8 मुझाय के व comprवाई टुल्मानों कर रोड़् जाद म llा पालों का स्वाद है कि बालों कि वाद है कि अधर है कि दिवर वे रेया था? कि रेया Testament बालों कि दिवर ये रेतफ जडैंति तो जाद एफ वें खो evolवा़ पीज़ कि घवर 9 डिर खिर देडने दिर खवा मुझा झाल बार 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 हुआ झाल वब भ। प्लेन, झाल को बजुद प्लेन करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार इंसा इंसा का दुश्मन है इंसा इंसा का दुश्मन है बेगाना सारा संसार करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार इंसा इंसा का दुश्मन है इंसा इंसा का दुश्मन है देगाना सारा संसार जाने कितनी सदिया बीती कितने मौसं बीत गए जाने कितनी सदिया बीती कितने मौसं बीत गए जाने क्या तुछ पाने की जिद दिल के रिश्टे रीत गए उजडी है हर बार बस्तियां बेवजा है लुटी बहार करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार चीफ मिलिस्टर साहब कर राज जो दंगा फसाद हुआ जो खुन खराबा हुआ इसके बारे में आपका क्ये कहना है किस किस को पकड़ेंगे सर आप एक हिंदू पुलिस ओफिसर के सामने एक मुसल्मान की हत्या कर दी गई और उसे बचाने की कोशिश भी नहीं की गई क्योंकि वो एक मुसल्मान था आपको पता है उसी मुसल्मान ने एक हिंदू बच्चे की जान भी बचाई है क्या यही है आपकी सरकार आपकी पुलिस पोस जो एक बेगुणा की रक्षा तक नहीं कर पाई इस बात का चवाब को आपको पार्लियामेंड में देना ही पड़ेगा मिनिस्टर साब अरे हम और हमारी सरकार क्या करेगी यह तो आपको कल की न्यूस पेपर में पता चल ही जाएगा है अच्छा हम चलते हैं हमारी सभा का वाक्त हो गया है मशकार कल तो आखिर कल ही रहा है देखते हैं कल मिनिस्टर साब पार्लियामेंड में अपनी कुर्ची बच्चाने के लिए क्या गुल खिलाते हैं मैं मुंबई से ज्योती शर्मा अंत तक समझ में नहीं आता हमारे देश की जनता इतनी भोली क्यों है जो एक सजाय आफ्ता मुझरिम पर परोचा करती है फिर उसे सीम की कुर्ची पर बिटाती है और वही सीम उनके साथ विश्वास घात करता है जनता की भावनों के साथ खेलता है और उनके धरम और मजब को ठेश महुचाता है अरे टाकुर साथ आजकल आप अपसे चुपा चुपा कर बड़े धमाके करने लगए है अरे धमाका काहे का कामिल खान वो साला इंस्पेक्टर विजय पाटिल को सस्पेंट करवा दिया है अब क्या है हिंदु लोग तो हमसे खुश है ही ये साले मुस्लिम लोग भी हमसे खुश हो जाएंगे तमाम सबूतों को मध्य नजर रखते हुए कौट इंस्पेक्टर विजय पाटिल को करतवे में लापरवाई के लिए सस्पेंट करने का आदेश देती है आचारिये जी आपने आज का न्यूसपेपर पड़ा है एसीपी विजय पाटिल को सस्पेंट कर दिया है हाँ वही हुआ जिसका मुझे डर था लेकिन प्रदीप ठाकोर ने एसीपी विजय पाटिल को सस्पेंट करके एक ऐसे भारूत को चिंगारी दिया है जिसका धमा का पूरे शहर को हिला कर रख देगा होली मुभारक हो बेक साब अपने हाथ से ले लीजे अच्छा जी बहुत महरवानी यह लेजिए बहुत मुपारब अब चखली जी हमारे हाथों ज़रू टेस्ट करेंगे अब अल्ला की कसम देखो तो कमबक्त मरे घर तक रंग लेकर आगए लखनों में कोई हिम्मत नहीं कर सकता इस तरह रंग बिरेंगी सुर्थे लाने की दर्वाजे तक अब भाईजान को तो कहते नहीं हो कुछ चले गए फौरान उनसे मिलने अच्छा एक बात तो बताओ यह मरे कहीं भाईजान को रंग तो नहीं लगा देंगे पूफो अब्बू को और हमें इसी बस्ती में रहना है मिलना जुल्ला तो पड़ेगा ही ना एक दुसरी के साथ आया है तो फिर त अधुदों का कोई भरोसा नहीं रंग में मिलाकर कुछ लगा दिया तो अरे रंग और हुली जो है यह दोस्ती की तिवहार हैं दुश्पनी निकालने के नहीं अल्ला तो बात बात यहां आने के बाद दीन इमान भूल गए अब क्या होली और दिवाली पर इमान रखोगे तबसुम इसलाम इसकटर पने का नाम नहीं तुम तालिम इसलाम की पहली किटाब लो और फिर से पढ़ना शुरू करो लो इसलाम भी फिर से पढ़ू है अरे पुपो आपने तो अब्बू की इमान पर ही हमला बोल दिया हां हां जब हिंदू मुसल्मान साथ रहते हैं तो एक दुसरी के जजबातों की कदर करेंगे ही ना इसमें हर्ज क्या है एह वाकई कोई हर्ज नहीं मेरी बच्ची कोई हर्ज नहीं बस मेल जोल यूही बढ़ता रहा तो बस वो दिन दूर नहीं के शादी ब्याह भी होने लगेंगे घर में है ना वो तो शुरू हो चुके है इसमें पुपो हम ना जाने कि इस दुनिया में रहते हैं हमारे ही महले की मेरी एक सहली दिपती और और क्या ओ नो क्या होगा यह कोई खेलने की जगह है तुमने मेरी गाड़ी की लाइट तोड़ दी जलो भागो यह से बढ़ना लिखना है नहीं सबके उपर तैंडुकल बनने का भूस सामार है आरे इनको बोलके कोई फाइदा है क्या यह मियालो कभी सुद्रे है जो आप सुद्रेंगे अब क्या करें अब है सुद्रें मेरी बॉल लेकर कहां जा रहा है तू मेरी बॉल वापस कर अभी बताता हूं मैं इसको कि लो अब इस अबधुल ने गाड़ी का शिशा भी तोड़ दिया आप अज और bank को तोड़ा हमने तो नहीं तोड़ा मैंने देगा तु लोड़ा ये कोई खेलने की जगह है क्या एक पर समझाय समझे है क्या चाहिए से आप मारके दिखाना इसने अब्दुल को थपड मार के बहुत बड़ी गल्ती की है आप इसे मुसल्मान लोग नहीं छोड़ेंगे और मुसल्मानों ने छोड़ भी दिया तो करेम इसे नहीं छोड़ेगा करते हैं सब प्यार की बातिं करता कौन किसी से प्यार इंसा इंसा का दुश्मन है इंसा इंसा का दुश्मन है बेगाना सारा संसार अरे मेरे अल्ला घजब खुदा का भाईजान इतनी खरीदारी करनी है इमान से मुझे क्या बताऊं कमबकत मारी मैं भी दो तीन पहले खरीदारी कर लेती तो यह नोबत दिया अरे कुछ नहीं तुम इनका सफन है तुम्हारा अरे मेरी भावी भाईजान से पूछो मुझे भूख कहा लगती है आप तो नहीं भावी बना लेना रास्ते में भूख लगे तो एक काम करो थोड़ा सा दाल गोष्ट थोड़ा सा भुना कीमा कबाब रोटी मत बनाना फराठे बनाना मुझसे रो तक वो उस दिन वाली फोटो ला रही है लेके नहीं जानी आपको लगनों आप तो बड़ी हिरोईन लगनी है उसमें देखो भाईजान कैसे मज़ा पुड़ा रही है मेरा दीवार की तरफ मूथा जल्दी से तस्विर किचली लगनों में वो दिखाऊंगी क्या चलो चलो दो बज़े तुम्हारी गाड़ी है जल्दी आजाना अरे अरे गजब खुदा का अभी तो कह रहे थे कि चार बज़ी कि दो बज़े कहूंगा तो चार बज़े आओगी ना तु भाई जाना आप भी चलो मैं तो चली अल्ला हफीज मैं पहचानता हूं तुमें अच्छा घ येस मिश्टर बशीर बेख महीं हूं फर्माइए नमस्ति अंकल मैं अनंद हूं बैंगलोर्स आया हूं सलीम सलीम का तोस्त अनंद उसने फोन पर बताया था आईए प्लीज जी वेलकम आईए घर ढूंडने में कोई दिक्कत तो नहीं हुई जी कोई खास नहीं घर पर कैसे सब बस सलीम को बहुत चिंत लागी रहती है बस अल्ला का करम मियां बैठिये काफी बड़ा घर है आपका दिल बड़ा होना चाहिए मियां घर से क्या फरक पड़ता बेगम जी अरे इनसे क्या परदा है यह तुम्हारे बेटे सलीम के दोस्त है बैंगलोर से आये है नमस्ते अंटी जी ते रहो सलीम खेरियस से तो है जी बिलकुल बहुत दिल लागा काम करता है बेगम कुछ नाश्टे उगरे का इंतिजाम हो जा तो बहतर रहेगा जी अंकल इसकी नेटर भी है अच्छा और यह मिठाई मेरी माने बेजी ऐ अरे इतनी तकलुफ की क्या जरूरत है भई तकलूफ कैसी अंकल अब मेरे बाई कि यहां बेटी पैदा हुई है भई खोदा बच्ची की उम्र दराज करे तुम्हारे यहां तो लक्ष मी पैदा हुई है जी थैंक तो बच्चे को बाटा अनंगुंत हैं एक मिनेट भाई आनंट तुम बताओ क्या हुआ अंकल इस दड़के ने मेरी गाड़ी के लाई तोड़ दी मैंने से कुछ नहीं का फिर इसने पत्थर उठागा जान बुचर कांस तोड़ दिया तो मैंने से आप चाहे तो उस दुखानार ते पूछ सकते हैं बच्चा है वो गलती होगे तो जान से मारेगा बॉच्चर भी इतरे में अभी बताता हूं तुछ अले क्या तुम्हारा जनली पनाए असुलन तो यह होना जाए कि बच्चक दूथ बढ़ दे गाली कर पैसे भर दे लेकिन उल्टा इससे मारने चले आये तुम साब आप बता प्यूच सादु दुम के लो सबसे यह थामका और अंतर्य का श्क्राइव क्वार्याज गज़ां से घर हांसे नाय संसे मार तुम की ये तो तुछा जा यह चले बाग ए क्या से चले हरसे डिल्किए अह औरे दर्माप तरुमンドर्वाज्च खुल्वाओ कर शुभाकि लेखे बैठी या बेख साब आखरी बार समझा रहा हूं आनध को घर ते बाहर निकालो मेरे दुश्मन को घर में पीठाकर मेरे से दुश्मनी ले रहे हो आग लगा दूगा इस घर को कहा कहां अग लगा अगर तु ये बस्ति तो तो पहले भी फूग चुका है लेकिन आज अगर इस बस्ती में आग लगी तो तू पहले जलेगा उस आग में आनंद अपना लड़का है उसे हाथ लगाने वाला चार कांधों पर जाएगा यहां से आगे आनंद और सदानंद का ठेकेदार अबे कुछ आदमी तो साथ लियाता उसके अर्थी उठाने के लिए वरना एक भिगारी के अर्थी लगेगी अब इस बस्ती से हमारे वालों के अर्थिया नहीं निकलेंगी जनाजों के लिए सड़क चोड़ी करा ले अब उन हिजड़े नहीं जो अपने वालों को पिटता देखते रहेंगे अब मर्द तो तु कभी थाई नहीं रहे तो केसे मारने वाला मर्द किदर होता है वो देख तेरे वाला हिजड़ा चुपके बैठा इंदर निकालना उसको दम है तो वो निकलेगा भी और अपने पैरों पर मेरे साथ चलकर भी जाएगा आज मैं भी देखता हूँ तू उखाड़ क्या लेगा तू देखेगा भी और याद भी रखेगा क्योंकि आनंद अब यहां से जिन्दा बचके नहीं जाएगा जा अपने लड़के भेजकर उसकी चिता के लिए लखड़ियां इकट्टी करवा ले तेरे को बोलना पड़ेगा आज कफन वाले से क्योंकि आनंद को कुछ हुआ तो दुकान पर कफन का कपड़ा कम पड़ जाएगा यह बस्ती रहमान नगर नहीं है जहां हिंदों के घर जला कर तुम लोगों ने इद माना ली थी अरे हनुमान गड़ी भी नहीं है यह बस्ती जहां बीच में भसे मुसल्मानों को काट कर गंगान आ लिये थे तुम लोग मामू मामू मैं छोक्रे लोगों को बुला कर लाता हूँ पिकर मत कर छोटे इन सैकड़ों कबूत्रों के लिया केला बाजी बहुत है हमिद भाई हमिद भाई क्या हुआ चोटे जल्दी चलो करेम भाई का लफडा हो गया करेम भाई का लफडा कब बेक साब की घर के पास विजए से विजए से इभी चल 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 अब ने जाना ये लेकिन अब सवाल जवाब बहुत करता है ड़ науч नहीं गेरा एक मिनट बाद्चा में अरे कहां ले जा रहे हैं यह खून तो बंदी नहीं हो रहा अंकल आप लेड़ जाए लेठी आप आये इतना खून बहा दिया सभाल कि चूतियां मार मार कर सुरक बिगार दूंगी उस खभी इसकी अरे बेगम ठैरो ठैरो आंटी आसपास कोई डॉक्टर है लेकिन उन्हें बुला कर कौन लाएगा मैं मैं जाओं कि अम्मी चुप रहो दुलन तुम उंदर इनलों के सामने निकल कर जाओगी आंटी अंकल को डॉक्टर के पास मैं लेकर जाओगा देखो बेटा एक तरफ इनकी हालत देखी नहीं जाती और दूसरी तरफ तुम्हारी जान जोखें में पढ़ जाएगी शैतान दर्वाजे पर मुह फाड़े खड़े हैं लेकिन आंटी जख मुह बहुत गहरा है कि खुन बंद नहीं हो रहा है अगर सेप्टिक हो गया तो सारे जिसम पर फैल जाएगा आंटी अंकल को डॉक्टर के पास तो लेकर ही जाना होगा अब डरकी हो जैसे मैं और इंतजार नह होग को होग तो अनन्ध शुटन जायर नहीं होगा तो अव्यक्ति आएगा प्र जबसा आ अचाना है हालो आननध आवर जेंटलमेन दिस इस डीडी दत्तत्रे दांडे कर इट्स विजय डोंट वरी करीम तुम्हाई नाराजगी मुझसे है मैं समझ सकता हूँ लेकिन अंकल से तो कोई दुश्मनी नहीं है न तुम्हारी इस वक्त इनकी मदद करना तुम्हारा भी फर्ज है विजय जख्म बहुत कहरा है खुन बंद नहीं हो रहा डॉक्टर के पास ले जाना बहुत ज़रूरी है लेकिन लेकिन क्या तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाओ पट्टी कराओ और फिर यहां से जाओ देखता हूं कौन रुकेगा तुम्हें यहां करिम भाई गोली दे रहा है उधर से चुपचा भाग जाएगा अबे मैं क्या लिबाक से आया हूँ बेक साब तो बाहर निकलने देंगे नहीं निकलने दें साले को रस्ते मिलते ही दबोच लेंगे जाइए भिक साब पता नहीं क्या होगा अब इस बस्ती का चैमेने भी नहीं हुए दंगे होकर अब फिर माहल बन गया है दंगों का फेट जी आज इतनी जल्दी दुकान क्यों बन कर रहे हो पिछले दंगों में करीम का भाई मुश्ताक मारा गया था उसके बाद हर हिंदू उसका दुश्मन हो गया हमें इन दंगों में पढ़ने की जरूरत नहीं है चल तू घर जा पता नहीं और कितने लोगों का बली लेगा ये दंगा कितने लोगों के हाथ पेर कटेंगे नजाने इस बस्ती के खौन के प्यास कब बुचहएगी आया इनहें क्या होगा एसे क्योंआ रहा है यह क्या होगया यह क्या हो हो गया या घ्राप old क्या कहा पेटा डॉक्टर ने अबु ऑनों केजिए त्बेत हैं आपके और यह पूतल आप कुछ बोल्या और क्यों नहीं क्यों ले रहें अब अबुधे तो कुछ बताई ना कि क्या हुआ करें रहें कि मैं बतायों बोलताता हूं यह क्या करें है अफ ये लो, मुझे कुछ भी नहीं हुआ है बेगम, मैं अच्छा खासा हूँ, ये सब आनंद का आइडिया है, कि अगर मुझे इस हाल में देखेंगे तो बाहर सडक पर वो करीम और वीजय जगडा नहीं करेंगे, उन्होंने वाकि जगडा नहीं कि अगर वो जगडा करते, तो म घर जिन्दा कैसी आता, न में जिन्दा आता, न वो जो बाहर खड़ेवे मुसल्मानों की और हिंदूओं की भीड़ है, उनमें से कोई जिन्दा रहता, पच्छासों बेगुनाहों का खुन बहचाता, सबके जिन्दगी का अख्तार ये अकिला है, खुदा तुम्हें खुश रखे मेरे बच्चे, तुमने बहुत समझदारी से काम लिया है, तुम्हारा एहसान है हम पर, कैसी बात कर रही है आप आंटी, एहसान तो गैरों पर किया जाता है, अपनों पर नहीं, बेटा, लगता है, तुम्हारा रिष्टा है कुछ हम लोगों से और इस घर से, क्या है, अच्छा अंकल, अब मुझे चलना चाहिए, तुम क्या समझते हो, मैं तुम्हें इन हालत में यहां से जाने दूँगा, मैं इतना खुदगर्ज हूँ कि अपनी जान बचाने के बाद, तुम्हें इन बेडियों के हवाले कर दूँगा, बेटा, मैं नाम का नहीं, मैं सच्चा मुसल्मान हूँ, महमान हमारे लिए इमान की हैसियत रखता है, और महमान के जिसमें जरा सी खराश, इमान पर खराश के बराबर होती है, और ओ खराश मैं कभी लगने नहीं दूँगा, लेकिन अंकल ये सब, मैं पुलिस को फोन करता हूँ, नहीं, आप पुलिस को फोन मत कीजिए, आप जानते हैं उन्होंने किस तरह दमकी दिया है, देखे, जगड़ा मेरी वज़े से हुआ है और मेरे बिना खात्म नहीं होगा, ये जगड़ा तुम्हारी वज़े से नहीं, उन दोनों मर्दुदों के जित की वज़े से है, इस वक्त हम तुम्हें बाहर नहीं जाने देंगे, तुम मेरे लिए, मेरे बेटे सलीम की तरह हो, मैं सलीम की लाश नहीं देख सकती, करिम भाई एक बात पूछे, एह तुछुप करना, भीज़ा खराब है मेरा, इर्फन भाई, मैंने आपको बताया था मेराज, बहुत ही है करजिंट काम था, नहीं, मैं जा नहीं रहा हूँ आपे, बस एक फोन करके आता हूँ बस, अरे क्या, किना, और अर्फन सकता है, जो सन्टिन, बस्तिया हैं, अर्फन के आता हूँ बसकर ऑना, अर्फना, किना, किना, देन बेग, गूड इंकम, यू अंडर्स्टाइंग, डूंट लाओ, तम की बात कर रहे हैं, जो अंदर चिपा बैठा है, उसे बाहर निकाल कर लाओ ना, शाय शेहनाज वापस आई है, कौन है दर्वाज़े पर, बेग साहब मैं, मैं हूँ डॉक्टर केलकर, आपके लिए कुछ दवाईया लाया हूँ, जो उस वक्त जलबाजी में देना भूल गया था, ये बहुत जरूरी है, आपको अभी खाना है, फोरन, वरना इंफेक्शन फ मैं देखता हूँ, अरे, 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 तेरा काम हो गया ना, ये, कायरों की तरह क्यों मैठा है यहाँ पे, चल मेरे साथ, तुझे गाड़ी तक मैं छोड़ूँगा, तुझे कोई चुवेगा भी नहीं, लेकिन विजए, ये दवाएं खाने के लिए नहीं, दरवाजा खु समझें, चल यहां से, आनन्द यहां से नहीं जाएगा, तुम जाओगे इस घर से, तुमारी हिम्मत कैसे हुए मेरे घर में आने की, हिम्मत की बात मत करना भी एक सहाब, भारी पड़ेगा, अच्छा, चल आनन यहां से, मैं अभी पुलिस को फोन करता हूँ, इसे समीन पे तोड़ाए, आपके सर पे तोड़ सकता था, पुलिस को बुलाने की कोशिश, पूरे घर को आग लगा देगी, चलो यहां से, आनन, चलो, बिजयप, अरे, इक्या कररे हुए, क्या कर रहा हूँ, ॹॉआ रहे, क्या करना हूँ, आनन यहां से, चल के नहीं जाएगा, आनन यहीं से जाएगा अरे उपर वाले से तो डरो मुझे मारेगा बहुत भारी बड़ेगा थूर उपिषो यह मतना का तू जा पेड़ी जा बुलीस कौ पुला पुलिस को अब पुलीस के पास मत जाना यहाए पुलिस को थाए रॉप फाइब पंदो कर दो कुर्ण झाई झाई! आई लगा झाई! यह उने से यह उने जई! आप पुर्ण है! आग झाई! अच्छलो! अच्छलो! ऑपक्रो हो से में विखाई द scorêt嘛 Miram यह संसम्त पख्रो हो इसो पख्रो कि आ में उसकी हो और है आप फीछ और तोप्ट्राइस ते हैम जाोंगी पलीस तेस्टन जाओंगी आप समझती हो ने घर जाए ना आप आप कौन होते हैं मुझे रोकने वाले अरे यह नहीं जाएंगी यह पुलिस के पास नहीं जाएंगी नहीं जाएंगी अरे आप रोकिए आप समझती हो रही है दोपे कि देखिये आप लोगों की दुश्मनी मेरे से मेरे से ये फुलिस में नहीं जाएंगी आम लोग आपास में आपस और लेंगे प्लीस प्लीस प्लीसruktur अहाँ डीडी समय है प्लीस प्लीस मैं अहां तुम हो न इसलिए तो सारे मुल्य में फसाद खड़ा हुआ है सारा इल्याका जो है उम्मेदाने जंग बना हुआ है तुम्हारी वहीं से मेरी बेटी को और तुम लोग जला से इंसानिया शरापत तुम लोगों को छू नहीं गई है बड़े हिंदू और मुसल्मानों के ठेकेदार बनते हैं फिरते हो अरे पहले ठेक से मुसल्मान और हिंदू तो बन जाओ बाद में ठेकेदार बनना बड़ा जोश लिये फिरते हैं सारे महले का चेंण हराम कर दिया है इतना जोश है तो एक कम मुकाबला एक करके दिखाओ एक हिंदू एक मुसलमान को मारो खुन बहाओ खतम कर दो कोई नहीं पूछने वाला तुमको यह जो भीड़ी कठा करते हैं वो बुझ्दिल करते हैं बहादूर एक कम मुकाबला एक से करता है उसके बाद हिंदु और मुसल्मानों के ठेकेदारी ने भाना चलो बेटी अंकल अंकल तुम जाओ सारे फसाद के जड़तुम हो जब से आये हो सारे मुहले में आग लगी हुई है सुबह से चैन का सांस तक नहीं लिया अंकल अगर पुलिस के पास चले गए तो बहुत क्या प्रकारश्या पुलिस की बाद घ्री अंचल अंचल के यह घ्कषाब को अवारे हो वे अनन तुमें तर्ने को ही ज़र्वत नहीं है अनन कम आऊ शेम कम तो नो रवाज़ा को आँ सेटेर ऐसे दंगे जान लेवा हो सकते हैं बात छोटी सी है पर कहा तक पहुचेगी खुदा ही जानता है बस पर इस लोगों की जगडे में पड़ेगा कौन तुमारा हमारा कौन सुनेगा तुम नमाज पढ़ाओ मैं भगवान की पूजा कराओं तुमारा हमारा कोई महत्वा नहीं हमें तो अपना फर्ज निभाना होगा हमसे नहीं डरेंगे तो कम से कम पुलीस वालों से तो डरेंगे क्या कहते हो तो लगाओ फोन पुलीस वालों को पुलीस पता है विजय और करीम क्या कह रहे थे लेकिन पुलीस वालों को कैसे पता चलेगा कि फोन किस ने किया था पुलीस तो नाम पूछेगी मिया नहीं बताएंगे नाम हालाद बताएंगे लगाओ फिर पुलीस को फोन चलो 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 हालो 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 पुलीस टेशन मैंने बाहर उन लोगों के सामने तुम्हार साथ बहुत बुरा सलूक किया सॉरी अंकल मैं मैं चला जाता आप आप मुझे दुबारा अंदर ले आए बेटा मैंने देखा जब सारी भीड मेरी बेटी शैनाज के पीछे भाग रहे थी तो तुम अकेले रह गये थी तुम अगर चाहते तो मौके का फाइदा उठाकर अपनी गाड़ी लेकर भाग सकते थी मगर तुम गये नहीं तुमने मेरी बेटी की जहान बचाई और मैं इतना खुदगर्ज हूँ कि मैं तुम्हें उन भेडियों और मौत के मुह में छोड़कर आ जाता नहीं बेटा यकीन मानो तो आज मुझे पता चला कि दोस्ती और दूश्मनी की बुनियाद मजहब नहीं है फ्रेंड्स और फोस्स केनाट बी डिसाइड़ टू दे बेसिक आप रिलीजन दोस्ती की बुनिया तो इंसानियत होती है इंसानियत अरे गद्दार हो एक नंबर के एक मुसलमानों के धोगा कितनी गंदी जहनियत है इस मुल्क के लोगों की और कितना बदनसीब है यह मुल्क एक हिंदू ने मेरी बेटी की जान बचे यह और एक मुसलमान मुझे गद्दार कह रहा है इससे बड़ा इना मुझे जिन्दगी में क्या मिल सकता है ऐसी जिन्दगी से तो मौद पेतर है सारे के सारे ऐसे ही होते हैं घद्दारी तो धंदा है इनका देश को नहीं छोड़ते तो हमें क्या छोड़ेंगे इंटरनेशनल नॉनसेंस इतनी चोटी बात जरा सी बात पर खयामत कर दी हिंदू-मुसलिम एक दुसरे का गला काटने पर उतारू हो गया अबू मैं करीम से बात करती हूं क्या बात करोगी नफरत की दिमक उसके जहन को चाट चुकी है कोई फाइदा नहीं है उससे बात करके आप मुझे बात करने दीजिए अरे बेड़ी करीम भाई ये इतना बड़ा मसला नहीं है जिसमें खून खराबा हो मुझे मालूम है इस वक्त आप बहुत गुस्से में हो लेकिन मैं ये भी जानती हूं कि आप बहुत समझदार इंसान है अगर आप मुझ पर यखिन करें तो इस बात का हल है मेरे पास आप ऐसा कीजिए कि आप अबदुल को बुला लीजे और मैं आनन्द को बाहर बुला लेती है फिर फिर क्या आनन्द अबदुल से माफी मांग लेंगे वो उसको सौरी बोलेगा और वो उसको सौरी बोलेंगे दोनों अबस में हात मिला लेंगे किसा खात में मेरे को सिखाने आई है अभी अब्दुल के बात नहीं है करीम की बात है अरे वो तो बच्चा है वो क्या जाने जब इज़्जत पर बात आ जाए तो जान की बाजी लग जाती है इसमें इज़्जत के क्या बात है और आपका तो यह मामला भी नहीं है अब्दुल ने आनंद क या मुसल्मान बनके सोच रहे हैं इंसान बनके कोई नहीं सोच रहा है फुजद बेकार है आ जाओ कि अ अ कि अ कि मैं आ कि अ मुद्धित अ ए माते, ये तुम्हारी रची हुई दुनिया है, फिर इतना खोन धराबा क्यों? सब को पता था, संग बहेगा, अपनों का इक साथ लहू सब को पता था, संग बहेगा, अपनों का इक साथ लहू किस को गिला क्या, किस से पूछू, किस का गाति, किस को कहूँ सबने बहाया, लगू है सबका, सबने चीना, सबका करा करते हैं सब प्यार की बाते, करता कौन किसी से प्यार करते हैं सब प्यार की बाते, करता कौन किसी से प्यार दो डबे से चलेगा क्या और दो तिन डबे भर के लाग हस लेटके पिछली बार उन्होंने हमारी गैरे जलाई थी इस बार उनके दुकान के एक एक लोखन तक जला देंगे समझा मेरे तो हाथ पैर जले थे अपके बार सालों के शरीर जला दूगा ऐसा चांस बार-बार नही देती चलो आज चारों लोग मुझा कर लेते हैं बस यार अगर एक से पढ़ती तो चार में के बढ़ती गंपचुबट यार अपने को शादी दोड़ी करनी है खापी के मज़ा वाने का अधालेंगे आज उसको करिम भाई हाँ नमाज पढ़ते वक्त अगर आनन भाग गया तो क्या करेंगे उसके किसमत एक बार नमाज की नियत कर ली तो ख्याल सिर्फ अला करहता है दुनिया कर नहीं चलो नमाज पढ़ें विजे ब्रदर, that's people we are busy in नमाज by this time बेख सहाब also included in the same process now happening what if may आनन come out of this house उसका भाग्य है यार हम चलते हैं थोड़ टाइम के लिए हमारी दुश्मन नमाज पढ़ रहे ऐसे में आनन निकल आएगा और हम उसे कार तक पहुचा देंगे लोग हम पर थू थू करेंगे बोलेंगे करीम ने कुछ निकिया इसके लिए हमारी सारी ज़द का फालुदा निकल जाएगा मज़ा तब है जब इन के सामने आनन को मिहां से निकाल कर भार ले जाएगे येस समझाय क्या विजय ब्रदर यु आर राइट इस हैपन दें देर इस नो हैपनिग इट विल इंसल्टेट फोर यू या और दें यू फोर मी नव कम ओन वाट यू वाचिए तोड़ी दे के लिए वो सकता इस वक्त करेंबी नवास पढ़ रहा हो ये सही मौका है मुझे यहांसे चले जाना चाहिए घर जो अढ़ चाहिए मुझे सही मुझे ये उच दुट मुझे भी कि यूधे वाट stat मुझे वाट stat यु़ तोड़ा वाट blog मुझे डेन है परे वाट lower इधर तो कुछ भी नहीं है इधर तो विजय भी नहीं है करीम तो नमाज पढ़ा रहा है कौन किया फून किसी ने सायद किया हुएंगा शाब दोड़ा मार के अरे इधर कोई लफड़ा हुआ क्या ने साब कोई लफड़ा इधर नहीं हुआ है कुछ नहीं हुआ इधर सला इसे ही फोन करता है पुलिस्टेशन में मगर मारी करता है चलो क्या आज खाने में क्या पका लूँ जो तुम लोगों का दिल चाहे वो पका कर खा लूँ मेरे मुमे निवाला नहीं जाएगा पूँझे भूख नहीं है भूख तो मुझे भी नहीं है अम्मी आज तो सब की भूख मर गई है लेकिन भावी आपको भुखा नहीं रहना चाहिए माशाया अल्ला आप उमीद से है और अब्बू ने भी सुबसे कुछ नहीं घाया वैसे घर में मैंमान हैं अम्मी अम्मी आज सब हाके से रहेंगे बेगम कि आप यहां एक मिर्ट तर्शीप लाएंगी बाहर कि क्या हो रहे देखे मैं जानता हूं यह सब कुछ मेरी वज़े से हो रहा है कि ऐसे महोल में किसका मन करेगा कुछ खाने को नहीं मुसीबत बनकर आया हूं तुम अपने आपको क्यों कोश्ट रहे हो अच्छा तुम यह बताओ तुम्हारा कोई खाने में खास परहिश तो नहीं है तुम सब खाते हो यह कोई मक्सूद खाना है तुम्यारा सब्सक्राइब करें तो आज वहीं खाएंगे एक काम करो एक डाल बनाओ तड़के वाली तुरम की और सब्जी चलो जदी जटी कमाऊँ ज़ग जाकर खाने हमें आजे, दाल सब्जी खाएंगे, मैं तो अक्सर बेस्तर यही खाता हूँ, मेरे जादा तर दोस पंडित है आपका दिमाग खराब है, अभी अबू को बोलती हूँ प्चार बेस्तर आपकाँ जड़ काँ जडने तर थेड़े जयोआ है ड्यायाय हूँ, तता इने तो अक्सर juिए ड्योई हूँ, ततार दी मिलाünden तोस अक्सर बेस्तर दोस एवे जडने तोस नड़्यकोफोना में तॉडना है ये लो हाँ आपा सलाम अलेकुम सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम आप कौन आप मेरा नाम करीम है इसी बस्ती में रहता हूं देखिए आपा बेग साहब ने एक ऐसा काम किया है कि सारे मुसल्मानों के शर्म से सर जुग गये हैं आय है गजब खुदा का ऐसा क्या कर दिया कवास बत करो समझे तो नहीं आपा बिल्कुल सच बात है नो लैंग्वेज नो मर्स टेकिंग हेल्पिंग ऑप डैट बीग उमन खामोश रहो क्या कह रहा है ये आपा सारी बस्ती के मुसल्मान नाराज हैं बेक साप से आखिर रहना तो उन्हें इसी महले में है घर में जवान बेटी है और आज सारे महले के सामने उस हिंदू लड़के ने शेहनास का हाथ पकड़ लिया गजब खुदा का शेहनास का हाथ पकड़ लिया मोले में बात आख की तरह फैल गई है अब कौन मुसल्मान लड़का शेहनास का हाथ पकड़ेगा आप आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कह रहा हूं हां बेटा अच्छी तरह से समझ रहे हूं आप आप समझदार हैं इसलिए आप से कह रहे हैं आप अंदर जाए उससे धक्के मार कर बाहर निकाल दीजिए यहीं होगा तुम धक्के मार कर बाहर निकालती हूं मेरे होती हुए तो यह हिंदु लड़का इस घर में नहीं रहेगा इमान से जी आपा शैनाज शैनाज या अल्ला कुछ ऐसा करो कि आनंद घ ऑगरहाब से बाहर आ अगर ऑगर वगर से बाहर आ गया तो बहुत खुनखराबा होगा या अनंत को बच मुश भाएज कि अज़ाब है कि कि अ हरे घर हमारे घर नहीं यह गशन लोगों का हरे शरीफ यह कल anxi चलो हम लोग जवान बहु बेटिया है और यह तुम चाहूं या यहां तुम हस्ते जादा पक्वास करती जा रही हो गजब खुदा का भाईजान पूरा मोहला थुटू कर रहा है हम लोगों पर और आप आयाया आपको इज़त की परवाई नहीं है अपनी भाईया मुझे तो बहुत परवाई कोई रिष्टा तया नहीं हुआ था हमने काहा था लड़का देखने के बाद बात आगे बढ़ाई जाएगी शेहनाद एक चमाट पार दूंगी तुम्हारे मूँपर अभी तुम मेरी भतिजी हो खाला नहीं हो तुम मेरी आप ही मेरी फूपी है कोई यम्मा नहीं कि बाद हक की नहीं है हमने कोई जबान ने थी थी बैटी देने की रहेंगे मेरी नाग कटा करी यह गोरीels मेरी के नहीं करका हुआ कै और अम Tuona यहां गजब कुदा का अरे तबसुम तुम खाम का जित किया जा रही हो पूपी की बातों का बुरा मत मानियेगा वो बोलती हुए सोचती नहीं है वैसे दिल की बुरी नहीं है वो अरे भाईजान इनके सामने हाठ जोड़कर आप यह कह दिजए कि यहां से दफा हो जाए एक गैर इंसान के पीछे जरा सुचिए भाईजान सारे सारे मोहले की दुश्मनी मोल लिए हमने आप इसे कह दिजए यहां के चला जाएगा देखे मैं जानता हूँ यह यह सब जो हो रहा है इस सब की जड़ में हूँ कितने ताजूप की बात है जब रहीम और अबदुल के बीच जगड़ा होता है तो लोग उसे आपसी बात कहते हैं लेकिन जब वही जगड़ा अब्दुल और अरंद के बीच होता है, तो उससे हिंदू-मुस्लिम का फसाद बन जाता है. दंगे शुरू हो जाते हैं. मैं बाहर जाने से नहीं ड़ता. डड़ता इस बास्ते हूँ कि जिन लोगों ने इस छोटी सी बात को इतना बड़ा बना दिया है, वो इस बड़ी बात को कहां पहुचाएंगे? और मैं ये भी जानता हूँ कि अगर मैं बाहर गया, तो बेतहाशा लोगों का खून बहेगा. जिनसे आप नफरत करती हैं उनका भी और जिनसे आप प्यार करती हैं, उनका भी. कितनी माये रोएंगी अपनी उलाद के लिए. उलाद के लिए मा की चीखों का कोई दर्म नहीं होता है. मैं नहीं समस्ता था कि तुम इंसानियत को इतनी खरीब से जानते हो. आंटी, आप प्लीज खाना खालीजिए. चलो. मेरी वज़े से इंस सब को भूका मत रखी है. गजब खुदा का. अब इनके साथ बैटकर खाना खाना पड़ेगा मुझे? तबसुम, अगर तुम नहीं खाती, तो हम जा रहें खाने को. मेरे बगर खालें गया? तो फिर चलो. रुको. यहां आओ, शन्नो. अब आओ भी. क्या प्यार है? थपड़ जोर से दने लगा था? नहीं. नहीं? अरे वाँ, फिर तो ठीक है? अच्छे, यह बता, कबाब किसी बने है? कोई कबाब नहीं बने है, यह वेजिटेरियन है. कजब खुद आखा, अब इनके वज़ा से, मैं, मैं घास पुस खाऊंगी. उसूलन तो तुम्हें वही खाना चाहिए, महाओ बजार से. भाई जान. चलो, चलो, अबी, चलो, चलो, जानते हैं, जमानी साहब, आपने सरकार को वचन दिया है के आप पांच साल में मुंबई में मेट्रो रेल चलवाएंगे, जानते हैं हम, लेकिन एक वचन तो आप भूली गए, हमारा जो चार सो करोर रुपया है, वो कब वापस कर रहे हैं? जल से जल वो रुपया हमारे स्विस बैंक के अकाउंट में जमा करवा दो, वरना मेट्रो ट्रेन चलाने का तुम्हारा वचन, तुम्हारा सपना बनके रह जाएगा, समझें? असलाम वालेकुम ठाकुर साब, कामिल खान, क्या हाल है, क्या ख़बर लाए हो? कामिल बड़ा जालिम है ठाकुर साब, हालात अच्छे नहीं है, एक बार फिर हिंदू मसलमान आमने सामने आ रहे, फिर दंगा चड़ेगा, खून भाएगा, आग लगेगी जी हा ठाकुर साब, पिछले दंगो में तो हमने कुछ भी नहीं किया था, हिंदू मरे और मुसलमान मरे, और हम हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे इस बार हम खामोश नहीं बैठेंगे भाईया, विवेक दिक्षित हिंदू और मुसलमानों के दिलों में जो जगा बना रहा है, उससे हमारी चीफ मिनिस्टर की कुरसी खायब हो सकती है, हम खामोश बिलकुल नहीं बैठेंगे, और दोनों कौमों के दिल में उसके लिए न पर दंगा तो जरूर होगा, और इल्जाम विवेक दिक्षित पगी जाएगा, फिकर मत करो ठाकुर साहब, ये काम तो अपना हुसेन ही कर लेगा, और वैसे भी ठाकुर साहब, हिन्दू मुसलमान नहीं लेंगे, दोनों प्रेम से मिल के जुरके रहेंगे, तो हमारा फाइ पहलने से पहले शुरू हो जाना चाहिए, हाँ, ये तो तब होगा ठाकुर साहब, जब विजय और करीम चाहेंगे, ये तब होगा, जब हम चाहेंगे, हम, या तब, जब आनन्द मरेगा, आनन्द को हम मारेंगे, एक हिंदू का खून, मुसलमान के हाथ हो, और वो भी मुस अरे, इस से अच्छी बात धंगा शुरू करवाने के लिए हो ही नहीं सकती, क्या, हाहा, बस, एक खून शंकर चाय क्या पिला रहा है, विश पिला विश, क्या हुआ कबीर चाचा, क्या होगा, दोनों को इतना समझाने की कुशिश की पर, ना विजय समझता है, और ना करीम ये दंगा और कितने लोगों की जान लेगा, पता नहीं, बहुत बुरा लगता है मेरी बात तो सुनी, आज आप प्लीज काम पर मत जाएए ना, क्योंकि जब आप काम पर से वापस आएंगे तो आपको, हमारी याई इस घर की राख ज़रूर मिलेगी, प्लीज, आज तो कम से कम आप खर से बाहर मत जाएए, प्लीज हाँ तैटी, मुझे भी बहुत डाय लग रहा है बेटा, मैं तुम लोगों के बिना नहीं रह सकता, हम आज ही इस बस्ती को छोड़ कर जाएंगे, हम रोज रोज मौत के डर में नहीं रह सकते असलाव आलेकूम कामिल भाई आलेकूम असलाम कफूर खान हाँ के हुकम से सारे लड़के लोग तयारें यह देखिए खूब बड़िया, क्या बात है गफूर खान अब जैसे हुसे नानंद का कून करेगा, मैं तुम्हें इन्फॉर्म करूँगा तुम सब लोग इंधरा नगर में गुसना, और मुसल्मान लोग को मारना समझाना मैंने तुम्हें क्या कहा, और बाकी का काम, बचा हुआ काम, बाकी के मुसल्मान कर देंगे समझाना तुम्हें, चल निकल एक मुसल्मान होकर तो अपने ही लोगों को मारेगा तु सही नहीं करनिल खान, उपर वारा सब देख रहा है हाँ, अल्ला देख रहा है, ए, इंसान है इंसान बना रहे, अल्ला बनने की कोशिश मत कर हमारे मामले में पढ़ने के जुरुत नहीं, समझा तुम्हें, अभी तो तुम्हारी एक टांग टूटी है ना, दूसरी बचा के रख, वरना गवाना पड़ेगा उससे, चल फूड़ी हाँ से, फूट आचारिय जी, परदीव ठाकुर की गुंडा गर्दी का कहर, पूरे मुंबई शहर में आतंता मौल फेला रहा है आचारिय जी, हमारा तो सारा व्यापार कतम हो गया है, तबाह हो गया है, नस्ट हो गया है अब आप ही कुछ बता सकते हैं, क्या करें, उसकी गुंडों के दमकी वरे फोन आते रहते हैं, आचारिय जी, आप ही कुछ की जी सिर्फ आप ही हैं, पूरे मुंबई शहर में, जो परदीव ठाकुर की गुंडा गर्दी से, हमें छुटकारा दिलबा सकते हैं हमें तुम्हारी तकलीफों का एसास है, मिश्रा जी लेकिन परदीव ठाकुर के बड़ते जल्मों को रोकने के लिए, अब ये जरूरी हो गया है कि आने वाले इलेक्शन में, उसकी सरकार न रहे लेकिन उसको इलेक्शन में हरवाने के लिए खड़ा कौन होगा उसके सामने सर, कौन? जी आचार्या जी, आप, आपको इलेक्शन में खड़ा होना चाहिए, परदीव ठाकुर के खिलाफ क्योंकि, आप ही वो शक्सियत हैं आचार्या जी, जो इस इलाके के लोगों का दुख दर समझते हैं और वैसे भी आप में वो ताकत है, जो परदीव ठाकुर को इलेक्शन में हरा सकते हैं और इस काम में मैं आपके साथ हूँ बेटे, तुम, मैंने तुम्हें पहले कभी नहीं देखा आचार्या जी, आपने मुझे पहचाना नहीं, आचार्या जी मैं शाहिद अली शाहिद अली, नहीं, मैं माफिस अंगवा बेटे, मैंने तुम्हें नहीं पहचाना आचारय जी मैं वही आनाद बच्चा हूँ जिसे आज से पंदा साल पहले आपने सड़क से उठाकर इस घर में जगा दी और जिसके लिए आपने हर महिने पढ़ाई के लिए खर्चे भेजे और आपकी बदौलत आज मैं इस्पेक्टर बन गया हूँ सर माफ करना बेटा बड़े लंबे अर्से बाद मिले हो इसलिए मैं तुम्हें पैचान नहीं पाया आओ आचारय जी आपने मुझे गले से लगाया ऐसा लगा जैसे मुझे जन्नत नसीब हो गई बस बेटा मेरी एकी तमना है के दोर मुसल्मान इसी तरह आपस में गले मिलें और भाईयों की तरह एक होकर रहें अपन तो खुशी कर लेगा भाई अगर आनन यहां से बचके चला गया तो विरादरी को क्या मुझे दिखाएगा भाई अपनी तो नाग कर जाएगी भाई अप उनको कुछ करना चाहिए बोले तो साले को घर से बाहर खीच कर लावे हम लोग तो आपके हुकम के गुलामे कर रहे हैं भाई क्यों शकेल और क्या भाई का साथ नहीं देगा तो कहे का मुसल्मान अरे सबर तो मुझसे भी नहीं हो रहा है लेकिन क्या करें वो साला अपने वाला ही गांडू है अरे वही तो चुपा के बैठा साले को अंदर कामिल बड़ा है जालिम है विजय भाई कुछ भी हो जाए अपने हिंदो भाई को हर हाल में बचाना है हम लोग अपने देश में रहते हैं अगर मिजोर्टी वाले माइनोर्टी वालों से दपके रहे तो जीने का क्या मतलब काट के पहक देना चाहिए जो भी अनन भाई को हाथ लगाए इन लोगों को ये बात याद रखनी चाहिए कि इस देश में हमारी बात माननी पड़े यस, that people are conductors of major wrong thing happening in the locality of universe that are not trustable peoples नई तो क्या ये लोगों पर भरोसा इस नहीं करना वंगता है लेकिन जल्दी कुछ करना पड़ेगा अपना एक हिंदू भाई मुसल्मान के घर में बंद है मैं तो एक भी मिया पर भरोसा नहीं करता साले सब कतार होते हैं बाडर पर रखके खदेर जाना चाहिए सबको क्योंकि जब भी मुका मिलेगा हम लोगों की पीठ में छुरा गोप देंगे एक वतन है एक ही भारत मा है तेरी इसकी गोद ही तेरा सब कुछ तेरी दुनिया जा है तेरी फिर भी पगले लड़ता है तूं जाने कैसी चली बया करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार आनन्द मिया यह तुम्हारी फूफी ने तुम्हाही ले तौफा वेजा है मेरे लिए क्यों तुम उनके बेटे जैसे नहीं हो नहीं हूं लेकिन अगर वो खुद देती तो खुद देती क्यों मेरे मेरे हाथ में देने से कुछ वर्जन कम हो गया इसका लेकिन अंकल मा के हाथ का तोफा तो फिर मा को खुद देना चाहिए तबसुम जी भाईजान यह आपके फर्जन अरजुमन मिस्टर आनन की फर्माईश है कि यह तोफा जो है आप अपने हाथों से इनको दे अ भाईजान दे तो दिया मैंने आपको लाई तो ठी अपने बेटे के लिए इन्हें देना मेरे हाथ मेरे हाथ यह भी तो आपके बेटे जैसे ही है है यह हाथ हाथ में फर्क होता है आपका हाथ है और मेरा हथोड़ा है दीजिए यह लीजिए थेंक्यू इंग्लेंड में पैदा हुए थे शुक्रिया बोलो ओ शुक्रिया रेंदो अंदर वाले मुझे नौज कर खा जाएंगे उन्हें भी तो अफ्रे दे देती हैं मैं भी तु यह भी शन्यों के लिए बात में दूंगे है शन्यों पसंद आई अच्छी नहीं लग रही है यह रंग मुझे जची नहीं रहा है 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 शन्यों हो क्या गया तुम्हें अभी तो कह रहे थी बहुत खुबसूरत है यह रंग तुम्हें बहुत पसंद है अब क्या हो गया नहीं इतनी खुबसूरत नहीं है गजब ख आप मुझे कोई और दिखाए ना सारे बाहने हैं तुम्हारी दुसरी साड़ी लेने के लिए कहा गई वो यह देखो जाओ अपके लखनों से आऊंगी ना तो अच्छे वाले चिकन के सूट लाऊंगी ठीक है हाँ मेरी बच्ची पूफो आप कितनी अच्छी है ना हाँ और कोई साड़ी नहीं है आपके पास गजब खुदा का क्या हो गया है तुम्हें हाँ यहा तो बैट मेरी बच्ची तेरी तबियत तो ठीक है ना मेरे बच्ची पहले तुम्हें लाते थी साड़ीया मेरी पसंद की हर साड़ी हर कपड़ा तुझे अच्छा लगता था अब क्या हो गया तुझे क्यों पसंद नह बच्ची और कोई साधी दिखा दो ना और साधिया तो नहीं हो इसके दो थी इसमें पूरानी साधियां है चाहो तो इसमinksे centuries ठीक है दिखा दीजी आपको आपको देख लिजिए खोलो सुठ ले लो है भड़े नके नखरे हो गये इनके करीना शातर की तरह। करने लगे इमान से यह है यही है चाहिए तो रख लो और ना इसमें डाल दो वापिस क्या हो गया इससे साड़ी एक भी पसंदने आ रहे है बताओ फूपो यह साड़ी में रख लेती हूँ यह मुझे बहुत अच्छी लग रही है है अल्ला तेरा लाग लाग शुकर है दो रखाद नमाज शुकराने की दफिल पढ़ने पड़ेगी मुझे अल्ला ताला रहम कर असे पागलों पर तैंक यू फूपो आए हाए तैंक यू मुझे लगा है ये तिरा है अब उसी तिरे ये भड़ा तू तू ही मेरा जहाँ दे लम्हा को ही प्यार का रिश्टा नया नया है नया है सिल सिला प्यार का जाने का हले के चला है नया ये रासता प्यार का रिश्टा नया नया है नया है सिल सिला प्यार का जाने का हले के चला है नया ये रासता प्यार का करिम भाई आपसे एक बात कहूं क्या है बे तुझे जाना है नहीं वो बात नहीं करिम भाई तुझे सिर्फ तेरी पढ़ी यहां सब मुसल्मान के इस जद्धावर्वपर लगी और एक यह बेख साथ एक हिंदू को घर में चुपा के बैठें अरे लानत है सम्मिया भाई पर यह पकड़ कर खीच जोड़ से हाँ यह बंद ही नहीं हो रहा है और इतना बड़ा बैग हाथ ही जैसा वजन इसका तुम पूरा बजार खृत के लिए के जा रही क्या कजब बंद राहरा है यह बंद हो यह नहीं रहा है समॉप इसामान ज्यादा मैं बंद ना और बंद कर लेंगैं रॉट्डंडि मेरे जुदरे जसे नपाक तो नहीं हो जाएगा यह पहल जुदा का भी कमाल का लड़का यह हिए करो अपने जौर आज़बाइश होसे मोई मैं रह कर दिया तुमने अपने हाथों से कभी कोई चीज सही भी की है उपर से हसी है मत भाइजान तुम तो भी कुछ शब्द भी आके तरह हो हमारे लखनों के उन्होंने जीज चीज को हाथ लगाया बर्बात कर दिया क्या करोगे इसको लटक जाओ यह रस्सी टूड़ जाएगी इतना वज़र नहीं समाल पाएगी भाइजान आप हसी बद्भाइजान बांद देता हो सही से बांद हो रसी भी तोड़ दोगे ओफ यह हो गया अब बस आंटी हो गया काम हो गया अरे इनका भी शुक्रिया अधा करो शुक्रिया नाम तबस्वम है माइने मालूम है ना जी मुस्कुरा ना भाइजान आप भी ना नफिसा बेटा जल्दी मेरा बुर्खा निकाल के रख दो टाइम नहीं हो रहे हैं चलो उठाओ फिर बुर्खा रखो रखो यहां रख दो एक काम करो तुम रिक्षा बुलवा दो एक कायर की अलाद बुर्खा उतार हमारे होते वे बुर्खे में नहीं जाया गया तू यहां से अरे इन से पहले तो मैं मार दूगा तुम्हें नॉंसेंस यॉर कटिंग अवर नोज शो मी वाट इस इन यॉर बुर्खा बिना चेहरा देखे तो मैं किसी को यहां से जाने नहीं दूगा बेक साहब चाहे कुछ भी हो जाये बेक साहब गोदी में मिठा लेते अपने लाडले को बुर्खे में छिपा के साबित कर दिया कि साला नामर्द है बहुत बत्तमीज बहया और बेश्रम किसम के इंसान हूं तुम्हारे घर की औरते बिना परदे के सड़कों पे घुंगती हो कि हमारे घर की नहीं शरीफ औरत तक्रीर नहीं चचा हम भी जानते कि अच्छा और सच्चा मुसल्मान कौन है हमें सिर्फ यह जानना है कि यहां से बाहर कौन जा रहा है तुम होते कौन है मेरे घर की किसी खातुन का नकाब उलटकर सर्याम उसको बेनकाब करने वाले तुम हो कौन तुम्हारे माप आपने तहजी बिमान शरापत कुछ सिखाई ले तुम बो मजबूर मत करो बेक साब मरना अपने हाथों से नकाब नोज दूँगा अरे मैं तुम्हारे हाथ तोड़ कर रख दूँगा ये ले ओ जनिवन लेड़ी देख शैतान दीदे फार फार कर देख मैं औरत हूं है तोबा तोबा घजब खुदा का अगर तुम जैसे मुसल्मान इस दुनिया में जिन्दा है तो मैं अल्ला ताला से भीक बानती हूं कि तुम जैसे को मिटा दे और खतम कर दे तुम लोगों के दिल में खुदा का खौफ नहीं रहा इमान के रोश्टे मर गई है तुम जैसे चन्द मुसल्मानों की वज़ा से दुनिया के सारे मुसल्मानों पर थूथू कर रहे हैं अरे फिटकार बरस रही है तुम चन्द लोगों की वज़ा से सारे मुसल्मानों पर लानत है तुम पर मैं जानता हूं और मेरा अल्ला जानता है कि मैं कैसा मुसल्मान हूं अल्ला त लेकिन इन गुंडों की जीद मैं भी पूरी नहीं होने दूंगी गजब खुदा का आप चलिए अंदर अरे तो क्या इनसे हार माले आप चलिए तो सही ड़के घर में बैठे तापसु क्या समझ रखा इन लोंडों ने तौबा तौबा अंटी मैंने आप लोगों से कहा था कि हाँ हाँ तुम नजुमी हो ना कमबखत मरे तुमने हमारे सारे रास्ते बन करा दिये जाने के जरा सोची भाईजान भरे बहले में इस लोंडे की वज़े से मुझे अपना नकाब उठा कर अपनी शकल दिखानी पड़ी सबको कुछ समझ में आई बात अल्ला जाने कैसे कैसे और दिन देखने पड़ेगे इस कमबखत मरे की वज़ा से हमको पता नहीं कौनसे मनुस घड़ी में इसने कदम रखा था हमारे घर में भाईजान अरे तुम अपना मुझ काला करके कहीं चले क्यों ले जाते हाँ पूरे घर की बेज़ेती करवा चुके हो खांदान की बेज़ेती करवा चुके हो अब क्या घर में से किसी की जान लेकर जाओगे या मेरे बोला इस बला से निजात दिला दे हम लोगों को तूबह तूबह आप फुपो की बातों का बुरा मत मानिये लानत है अशे लोगों पर तबहसुम देखो मानती हूँ बहुत बड़ गलती हो गई उनसे लेकिन अपने आपको संभालू अरे क्या खाक संभालू भाबी अरे एह गजब खुदा का ऐसे तो शेहनास अ अब पुपो गजब खुदा का कितिना और बरदाश्ट करोगी भाईजान हमारी इजट पर डाका डाल दिया है इसने एह मैं तो कहती हूँ धक्के देकर बाहर निकाल दीजे इस नसीब जले को और अगर देखिए भाईजान आप में इम्मत नहीं है तो मैं इसे धक्के देकर बाहर निक आपको इसी वस्ती में रहना है भाईजान अपने कौम के लोगों के बीच बस इतनी बात समझ लेजी आप बस इस मन्हूस को अभी इसी वक्त घर से बाहर मिकाल दीजिए कि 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 अंकल कि मैं मैं जा रहा हूं कि मैं सिर्फ कि दो मिनिट का मेहमान हूं कि मैं यहां से बाहर जाओंगा और बस वो लोग मुझे बात डालेंगे कि इसलिए एक बार मैं आप लोगों से बात करना चाहता हूं प्लीज अंकल कि आप लोग मुझे कुछ कहना नहीं चाहते हैं कि अरे आंटी आपने तो मुझे वह तोफा दिया है जो आप अपने बेटे के लिए लाई थी क्या आप अपने इस बेटे से कुछ कहना नहीं चाहेंगे जो सिर्फ चंद लमों का मेहमान हैं कोई आशिवाद कोई दुआ नहीं देना चाहेंगे आप लोग अंकल अगर मैं आप लोगों की जगह होता तो तो मैं आप लोगों के ज़रूर कहता कि मैं देल से आप लोगों को अपना मानता हूं कि तुम क्या समझते हो कि सिर्फ तुम्हारे सीने में ही दिल है जो दूसरों के लिए धालक सकता है हम लोगों के सीने में पत्था रखा हुआ है तुम्हें हम सब की किसम अगर तुम यहां से बाहर गए तो बाहर मर जाना और रहा है है कजी साथ कजी साथ कजी साथ कआ लेकिन लेकिन कजिस साब हमें बहुत डर लग रहा है कहीं कुछ होन जाए सभी की अल्ला ही इफाज़त करने वाला है बेशक आप लोग डरिये मत दंगा तो होगा नक्की होगा तू तू हथियार का इंतिजाम कर आज मौका मिलते ही जावेद को खलास कर दूँगा साला साला बहुत जीरियारे अगर हम लोग पकड़ेगे तो कहां रे दंगों में कौन किसको पूछता है साला कौन मरा कौन बचा अरे लोग अपनी दुश्मनी तो निकालते हैं एक बार दंगा शुरूत होने दे साले उस जावेद को वहीं पर टपका देंगे ठीक है चाड़ मेरे बात सुने अमदुल बेटा मैंने सब देखा आनंद के गारी की कांश तूने ही तोड़ी मुझे लगता है तुम्हें उससे सौरी कहना चाहिए कबे चाचा उसने एक बच्छे को नहीं बल्कि एक मुसल्मान को ठपड मारा है उसकी सजा करेम मामू उसे जरूर देंगे नहीं ऐसे मत बोल अबदुल बेटा एए मिलके आहम बनाए जहां प्यार का इधर आईये मौलाना साब मुझे एक आइडिया आया है कि हम पुलिस को फोन करते कि बेक साग के घर में छगड़ा हुआ है तब जाकर पुलिस को पता चलेगा कि आखिर माजरा क्या है पुलिस को आखिर मुझे को हुए कुलिस कुलिस इस इस से कंड राउंड कुलिस उच उप चो उप एंड निमीड कर रुड की की शॉचौड रफिक भाई रफिक भाई एक सच्चे मुसल्मान के तरह आज तुम्हें एक मुसल्मान की मदद करने होगी कैसी मदद? मैं तुमारे घर के छट के रास्ते से बेग के घर के अंदर जाऊँगा और उस सले हिंदु लड़के को घर से बाहर खीच लाऊँगा इसलिए तुमारे मदद चाहिए बोलो क्या बोलते हो एक मुसल्मान अगर दूसरे मुसल्मान की मदद ना करे तो लाना थे उस पर वो बेक तो आए खबीज आओ मिया बिसमिल्ला करो खुदा हाफिज हुद हुदा अंकल, आपकी बास सुनकर तो यही लगता है, कि ये करीम की बहुत बड़ी ना समझी है, जो वो अपने भाई मुष्टाक का कातिर विजर को समझता है, क्या कभी आपने उन दोनों को समझाने की कोशिश नहीं की? अरे आनन, मैंने उन दोनों को बहुत सम्झाया था, लेकिन दोनों को सम्झाने का मतलब है पत्थर पर अपना सर पटकना आनन, सब ठीक तो है ना? मैं विजर बोल रहा हूँ सब ठीक है ना? कौना तु, बोल कौना तु, आनन देशका नकाबटाओ, नकाबटाओ उसका अज़ा है तुम तो कामिल खान के आदमी हो, तुम्हारी आनन से क्या दुश्पनी है, क्यों मारना चाते तो उसको, तुम तो इस बस्ती के भी नहीं हो, मेरे घर में घुछने केसे तुम, प्रदीब ठाकुर के कुत्रे, अब मैं चाल समझाओ तुम्हारी, एक मुसल्मान क अज़े घर अगर एक हिंदू का खून हो जाए, तो दंगे तो हो गई, अब मैं चाल समझाओ तुम्हारी मेरे मां के लिए दवा लेने जा रहा हूं, क्या हूँ अधरी मां को समझाओ अपने आपको, समझाओ तुम, क्या सब खेरियत, हाँ बेग साब, चाय नहीं पिलवाएंगे, चाय, आप लोग मेरे घर में, हाँ बेग साब, मैमान आया है, चली चाय पिलवाईए, अच्छा, हाँ, बेगम, चाय त्यार करना तो, जी, तुम चलो, पीट के हाँ, आओ, आओ, भाई, आप लोग मेहमान बन के आएं तो, तो मेहमान को, चाय वाए तो, क्या बात है बेग साब, बहुत ही घपराईवा लग रहे हो, कौन, मै, ने, ने, वो, मैं असल में ये ताजूब कर रहा था, अल्ला का करिश्मा की ये, ये, ये मारने वाला भी मे मेरे घर में और बचाने वाला भी मेरे घर में, और मार खाने वाला तीनो एक साथ मेरे घर में तो, अजीब सा हो लग रहा था, पूछो कौन है, कौन साब है, इंस्पेक्टर नार्वेकर, बेग साब, अगर पुलिस को आनन के बार में कुछ भी बताया, तो अच्छा नहीं होगा, अगर पुलिस के सामने मूँ खोला तो याद रखना चचा, तुम्हें यहीं रहना है, आज येर तो यहां से बच के चला जाएगा, लेकिन तुम्हारी बेटी के मूँ पर तेजाब से सजा के निशान मैं बनाऊगा, हाँ भई समस्तों, यहां यहां अरे यह कहां चली गई, या अल्ला, रहन कर, मेरे माबूर, तुन्हें पुलीस को सही वक्त पे भेजा है, यह खून खराबा टलने तक उसे यहीं रुकने की हिदायद दे मालिक, सब तेरे ही तो बंदे हैं, सब के दिल में रहम डाल मेरे मौला, अखले सलीम अता फर्मा मेरे मालिक, तुही रहीम है, तुही रहमान है, तुही मुहाफिज है, सब की हिफाज़त करना, अमीन, सुमामीन, माफ कीजिएगा बेक साब, आपको कश्ट दिया, नहीं कोई बात नहीं, करीम, विजय, जी, इधर, वो, अब, आप दोनों के खिलाब कंप्लेंट है, अरे नहीं, हम तो याँ बेक साब से चंदा मागने आये थे, और उन्होंने चाय पे बिढ़ा लिया, किस बात का चंदा सर, मैं और करीम, फनसवाडी में एक मंदीर और एक मस्जिद बनवा रहे हैं, वो भी आजू-बाजू में, इसी बात का चंदा लेने के लिए बेक साब के आये थे, ऐसा काम मत करो भाई, अल्ला और भगवान को एक साथ मत रखो, कल को ये जगडे का सामान बन जाएगा, य ये वो आनन्द है, मेरे बेटे सलीम का दोस्त है, वो बैंगलोर से आ है, हलो आनन्द, असल में वो बच्चा शर्मारा है आपसे, अच्छा, चाय पीजी हमारे साथ, अरे वाह, करीम भी यहाँ है, विजय भी यहाँ है, सलीम का दोस्त आनन्द भी यहाँ है, और अब चाय वे ठेक है खुन? खुन? उसकी इतनी हमत उसने मरे आदमी का खुन बहाया अच्छा बेक साहब अब मैं चलता हूँ नवा जिश चाह बैलाने के लिए धन्यवाई अट्छाइ पून को मारेगा हुँ कर उो हुँ कьяसा अम हुँ हुण अजड़ाँ बस कुछ पल का जीवन है ये, बस कुछ पल का मेला है छोड़ के जाना है सब एक दिन बंजारों का खेला है बाटल बंदे अपने शिक दुख जो भी बचे है दिन दूचा करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार क्या खबर लाए हो कामिल खान कामिल बड़ा जालिम है ठाकुर साब ठाकुर साब काम बड़ा गलत हो गया क्या हुआ अनन्द हुसेन के हाथ उसे बच गया वह क्या हो गया कि एनमोके पे पुलिस पहुच गई ठाकुर साब बड़ी मुश्किल से उसे इन अपनी जान बचा के भागा है वहां से हरामजादे ये खबर सुनाने आया है हमको अरे हमें आनन्द की जान चाहिए जान अब दंगे कहां से होंगे सला इतना सा काम नहीं कर सके तुम की तरह खिलाते रहते हैं तुमको हुसेन ने ट्राई किया था ठाकुर साहब लेकिन वबेक साहब और उनकी बेटी शेहनाज बीच में आ गई उन लोगों ने बचा लिया उस हरामजादे आनन्द को माज चुप रहाओ सोचने दो सलक कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा आप आप कुछ मत सोचे ठाकुर साहब मैंने सब कुछ सोच लिया है तो फिर बताओ ना भया समय कहा है हमारे पास जल्दी बताओ घौर्ट से सुनिए मेरी बात जगड़ा शुरू किया था अब्दुल ने जिसने आनन्द की गारी का शिश्य तोड़ा था जन्दी बताओ फिर क्या हुआ फिर क्या हुआ अगर हम अब्दुल को मार देंगे तो मुसल्मान यही सोचेंगे कि हिंदू ने उस बेचारे मासूम अब्दुल की जाल ले ली फिर वो चुप नहीं बैठेंगे वैसे भी उनका खुन काफी गरम होता है फिर तो वो आग लग खुन और दोनों कौमों में अठ्वारा अचारिय जी करेम और विजयुक अगर नहीं रोका गया तो बहुत बड़ा अनर्थ होगा बेकसूर लोग मारे जाएंगे खुन की नदिया बहेंगी कुछ तो कीजिये अचारिय जी इस नर्थ सहार को आप ही रोक सकते हैं अचारिय जी कुछ कीजिये हे कितरा क्या है अंकल क्या रहे तेरा दोस्त अब्दुल का है वन्ना मास पढ़ने के लिए गया हुआ है मस्दीद में गया है अच्छ चल तू अभी घर जा और अपने अम्मी और अबु के साथ अल्ला को याद कर अब तुम लोग के पस ज्यादा समय नहीं है ठीक है जलाब कर जा मैं एसा नहीं कर सकता है मैं अपनी जान बचाने के लिए मैं इतने सारे निर्दोश्यों का खून नहीं बहा सकता है मैं इतना स्वार्ति नहीं हूं यह बोज लेकर मैं नहीं जीसा होंगा करीम नबास पढ़ रहा है और विजय गयें गहें नहीं यह अच्छे मौगा है यहां से निकल लेगा यह यह अच्छे मौगाँ पर कर्णा है यह रड्यापूर्ण जी स्वास्टन शेंटीचा वार्ति सुरूर्डचा यह अच्छे मौगाँ अ यह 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 यह,वार्ति करणे आपनी माद्गाई निकल्गाँ युझनुण तो यह ट्रूर्श्यों कि दो निक्या था है उस्च ओे का, वो को, या तुड़ना इन हुआ हुआ प्लाइ़ झाज़ झाली खता या प्लाइ़ इढ़ा दूरत फ आप उड़। ऐवेग graph जयन वouse और सुड़ झाली रहाँ झाब खलाई प्लाईज ठामने घर सुड़ Neek विजय और करीम दोनों किसकी पीछे भाग रहे हैं। कहीं ये आनन्द की पीछे तो नहीं भाग रहे हैं। अरे फिर आनन्द येस तरह क्यों भाग रहे हैं। कुछ लफडा है। रुख जाओ, एक भी कतम आगे मत बढ़ाना। आचारे जी, हट जाओ यहां से, आज हम आनन्द को जिंदा नहीं चुड़ेंगे। कामिल बड़ा, जालिम है। अरे मा का दूद प्या है ना, तो आनन्द को हाथ लगा कि बता। नहीं हाथ तोड़ दिये, तो नाम बदल देना। जाहिल कहीं के, देश को आजाद हुए छहसाट साल हो चुके हैं। मगर तुम लोगों को अभी तक अक्कन ली आई। आनन्द को मार कर तुम किस बात का गर्म मैसूस करना चाहते हो। इस बात का कि तुम ने आज एक कौम को नीचे दिखा दिया। तुम जोनों कौमों ने अपना खून बहा कर इस देश को आजाद कराया। और आज इसी आजादी को खुत्म करना चाहते हो। क्यों तुम अपनी घटिया सोच के गुलाम हो। शर्म आती है मुझे। और तुम्हारी सोच पर तुक भी होता है। कि इस देश को अजाद कराने के लिए जो तुम्हारे पुरवजों ने अपनी कुर्पानी दी, वो सब व्यर्थ गई। तुम्हारी इनी अर्कतों की वज़े से, इस देश का भविश्यटक मगा रहा है। तुम लोगों ने कभी सोचा है, कि इन अर्कतों से तुम्हारी आने वाली पीडी का क्या हाल होगा। ये आचरीन बयोकूफ लोग को क्या समझा रहा है। क्यों नहीं बदलते तुम लोग अपनी इस खड़िया सोच को तुम्हें सोचना चाहिए इस तेश के 120 करोड़ लोगों के बारे में अपने माबाप के बारे में जिने ये सब देखते हुए कि इतनी तकलीफ होती होगी कि उनकी उलद अपने राज़ते से बड़क चुकी है और हिंदू और मुसल्मान को आपस में लड़ाने के लिए एक दलाल का काम कर रही है शरम करो रत्ती भर मुसल्मान और रत्ती भर हिंदू अपने आपको धर्म का ठेकेदर समझ बेढ़े हैं और ऐसी चिंगारी को हवा दे रहे हैं जिसकी हाग की लप्टों में पूरा मुल्क जहस रहा है बंद कर दो दोनों कोमो को आपस में लड़ाने वाली गठिया सोच और गठिया वित्रों को जो तुम्हें तबाही खून खलाबे और विनाश के सिवा कुछ नहीं दे सकती जी आचारे जी इंस्पेक्टर ये लड़के अपना रास्ता पटक गया है इनको इनके घर तक पहुंचा दो जी चलो सब लोग आचारे जी आपने मेरी जान बचा कर मुझे बहुत बड़ा एहसान किया है अनंद मैंने तुम्हें नहीं इस देश को बचाया है अचारे ने परदीप ठाकुर का प्लान फैल करके उसकी सीएम की कुर्जी हिला दी है लगता है जल्दी परदीप ठाकुर की सीएम की कुर्जी चीन ली जाएगी बलाई इसे मैं कामिल खान प्रदीप ठाकुर के बारे में मत सोच अपनी जान बचाने के बारे में सोच अब जल्दी फूट ले यहां से कामिल, मैं तुम्हें आरेश्ट करता हूँ देश को तुम दुनों की दोस्ती और एकता की जरूरत है चाचा, हिंद मुस्लिमेक हो गए रिष्टा नया, नया है नया है सिल्सिला प्यारता जाने का हले के चला है नया यह रास्ता प्यारता रिष्टा नया, नया है नया है सिल्सिला प्यारता जाने का हले के चला है नया यह रास्ता प्यारता तेरी दिन जले लाया साथे एक पल रोतिया चाहि बस तुझको है चाहि हर घड़ी जीया हर रास्ता तुझी से हो शुरू हर एक पल है तुबरू मिलके आहम बनाए जहां प्यार का प्रिष्टा नया नया है नया है सिल्सिला प्यारता जाने का हले चला है नया यह रास्ता प्यारता रिश्टा नया रया है, नया है सिलसला प्यार का, जाने काहले के चला है, नया ये रास्ता प्यार का एक दुझे से न जुदा हो, साथ ऐसा मिले, किन आसमानों में हम तुम दूर संसं चले साथ ना कभी ये छूट साथिया, हात बातों पे न छूट साथिया, करने बादा कोई